Hello students, welcome back to my channel doctor Jyoti physics lecture. आपके जो है BARC के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए स्टार्ट हो चुकी है प्रोसेस। आपको जो है BARC online exam dot in site से क्लिक करना होगा। यहाँ से आप जो है जैसे ही क्लिक करेंगे अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक करते ही आप मेन साइट पर आ जाते हैं, जहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, इंजीनियरिंग साइंस, साइंस पे आप क्लिक कीजिए as you are applying for physics subject. ये मैं फिजिक्स सब्जेक्ट के लिए बता रही हूँ। उसके बाद जैसे ही आपने क्लिक किया, राइट साइड में आपका टॉप में मेन्यू आ रहा है। इसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ मेन साइट पे भी आ रहा है कि आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है BARC के लिए स्टार्ट हो चुका है। और इम्पोर्टेंट मेन्यू में क्लिक करते ही आपके पास इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जिसमें आप अपना एलिजिबल डिसिप्लिन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख सकते हैं। तो हमारा फिजिक्स के लिए पी एच फोर्टी वन रहेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपके पास क्या रहेगा, आपकी एमएससी जो फाइनल ईयर में पढ़ रहे हैं या फाइनल ईयर पास आउट हो चुके हैं वो बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, प्रोवाइडेड आपके एमएससी में जो है सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। सेकंड क्या है, आपके पास जो है बीएससी में भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और थर्ड ऑप्शन क्या है, आप जो exam दोगे उससे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, प्लस आपके पास जो है गेट के स्कोर के थ्रू भी आप जो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गेट का स्कोर आपका 2021 का या 22 का स्कोर होना चाहिए। जिनकी पोस्ट ग्रेजुएशन नैनो साइंस में है वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। और कुछ Important डेट्स हैं आपके पास इसके लिए। 17 जनवरी से आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, इलेवेंथ फेब तक चलेगा ये। इसके बाद आप अपने फॉर्म को ट्वेल्थ फेब तक ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद आपको exam स्लॉट बुक करना होगा, जो कि फोर्थ आपका मार्च से एट एटीन्थ मार्च तक का रहेगा आपका। नेक्स्ट आपको जो है ऑनलाइन exam देना है वो सेवन से थर्टीन्थ अप्रैल तक का रहेगा। इसके बाद आपको अगर गेट स्कोर से करें तो अपडेट भी कर देना है। एटीन्थ को आपका फाइनल रिजल्ट निकल जाएगा। Thanks for.